हेलो, गुड मॉर्निंग। तो एक सप्ताह हो गया आप लोगों से मिले हुए, तो लगा कि एक वीडियो और बनाते हैं और आप लोगों से कुछ बातें हो जाए, बताई जाए कुछ बाजार के बारे में और कुछ नया सीखने का प्रयास करते हैं, कुछ अलग मिले। तो चलिए शुरू करते हैं, है ना। वीकेंड के एंजॉय करते हुए आप लोग सीखने का प्रयास करते रहिए, कुछ ना कुछ ज्ञान बढ़ते रहना चाहिए। आज हम लोग मेनली सीखने का प्रयास करेंगे रैंडमली। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं बाजार में जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे, कुछ के बारे में कि देखो इसको कैसे यूज करना है, क्या करना है। साथ ही साथ आप सपोर्ट रेजिस्टेंस का यूज करते हैं तो उसको किस प्रकार से यूज करते हैं, क्या सही तरीका है, उस पर भी बात करेंगे। आप लोगों को क्या-क्या परेशानियां आती है trading में, उस पर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ बाजार अब क्या करने का प्रयास कर सकती है, उस पर तुक्का लगाने का भी प्रयास करेंगे। वैसे तो मैंने आप लोगों को काफ़ी कुछ बताया है और मुझे लगता है कि आप लोगों ने भी तुक्का लगाना शुरू कर ही दिया होगा और कुछ सब कभी सही जाते होंगे, कभी गलत जाते होंगे। धीरे धीरे मोस्टली आप सही जाने लगेंगे। जितना भी आप इसमें प्रयास करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, बाजार आपको गलतियां को कम करेगा और आपको सही करना शुरू कर देगा। तो लगे रहिए, उस पर प्रयास करते रहिए। थोड़ा सा टाइम लगेगा बट आप लोग कर लोगे, इसमें तो कोई डाउट मत रखना अपने आप से, ठीक है। क्योंकि ऐसा संभव ही नहीं है कि आप सही तरीके से प्रयास करो और बाजार आपको कुछ ना दे। बाजार बिल्कुल देने को तैयार है, लेकिन सवाल है कि आपको प्रयास करना है, सीखना है, समझना है। क्योंकि ये जनरल बिजनेस है, जनरल education है, आपको इसमें ज्यादा रॉकेट साइंस करने की जरूरत नहीं है। सिंपल तरीके से पढ़िए और फिर एक चीज पे फोकस कर लीजिए, किसी एक पे, और उसी पे आप आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। मान लो कि आप option के सेलर हो, आपको सेलिंग पसंद है, कैपिटल साइज सही है, सेलिंग में जाओ। आपको बाइंग पसंद है, बाइंग में जाओ, बट तरीका पता होना चाहिए। आपको कैश की trading पसंद है, स्विंग की, स्विंग में जाओ। इन्वेस्टिंग, इन्वेस्टिंग में आपको काफी लर्निंग करनी पड़ेगी क्योंकि इन्वेस्टिंग मोस्टली को नहीं आता है, ठीक है, तो उसे भी आपको सीखना है। ये सब चीजें आ जाती हैं तो जो भी आपको पसंद है उसको करो, कोई दिक्कत नहीं है। करना तो है ना, बिजनेस का पार्ट है। बाजार लगा हुआ है, अलग-अलग प्रकार की दुकानें हैं बाजार में, कोई कपड़े का है, कोई मिठाई का है, कोई किसी चीज का है। जिसको जिसमें इच्छा है, जिसको जिसमें एक्सपर्टीज है, वो बिजनेस कर लेगा। वैसे ही तो यहाँ है, option selling है, बाइंग है, फ्यूचर है, इक्विटी है, कैश है, पोजिशनल है, स्विंग है, लॉन्ग टर्म है, शॉर्ट टर्म है, तो बहुत सारी चीजें यहाँ भी बाजार लगा है। कमोडिटी मार्केट है, यूएसडी मार्केट है, तो बहुत सारी चीजें, फॉरेक्स है, क्रिप्टो भी आ गया है। तो देख लो आपका जहाँ पे दिल करे। चलो बाजार को समझते हैं पहले।
यहाँ देखेंगे हमारा बाजार का मतलब कि हम निफ्टी के बारे में समझ लेंगे, इंडेक्स के बारे में, तो बाकी चीजें आप खुद ब खुद अनुमान लगा लीजिएगा। अभी तो बहुत सारे एक्सपायरी आने लगे हैं, मिड कैप का हो, फिर निफ्टी का है, निफ्टी का है, तो मल्टीपल चीजें हैं। तो फिलहाल निफ्टी के बारे में समझते हैं, जब ये समझ में आने लगे तो और चीजों पे भी इन द फ्यूचर में चर्चा करना शुरू करेंगे, लेकिन फिलहाल एक चीज को समझ लें। अब निफ्टी का आप लोगों को अगर समझना है तो ज्यादा नहीं, हम वन ईयर का ट्रेंड ले लेंगे। वन ईयर का ट्रेंड लेंगे तो कुछ पिक्चर आपको क्लियर होता दिख रहा है, है ना। अब सवाल है कि अगले वीक बाजार क्या करने का प्रयास कर सकती है, उसके माइंड में क्या चल रहा है। क्योंकि बाजार का माइंड मतलब होता है कि जो पार्टिसिपेंट है बाजार में, तो किनका प्रभाव ज्यादा है, बुल का या बियर का, कौन है जो अपने अनुसार मार्केट को चलाने का प्रयास कर सकता है। तो यहाँ पे देखिए आप सिंपली थोड़ा सा चार्ट को हम लोग छोटा करेंगे तो आप समझ पाएंगे। ऐसे पहले भी मैंने बता रखा है। यहाँ पे एक देखेंगे कि बाजार ने एक पिन बार जैसा, हैमर जैसा एक छोटा सा बनाया है, ठीक है। लेकिन आप लोगों को मैंने बता रखा है कि मार्केट एक बार अगर अप ट्रेंड में जा रही है ऊपर, तो इसका स्टेशन जो होता है, मतलब हमें फिर से एंट्री जो लेने का जोन होता है, वो 20 एस एम ए डे होता है। मतलब डे टाइम फ्रेम का 20 दिन का एवरेज के पास आपकी स्टेशन होती है, मतलब वहां हमें ट्रेन पे चढ़ना है और उसको राइड करना है। तो जब भी कोई गिरता हुआ प्राइस अप ट्रेंड मार्केट में डे टाइम फ्रेम पे डाउन हो, अप ट्रेंड मार्केट मतलब कि जो वीकली पे या मंथली पे बाय में चल रहा हो प्राइस, ईयरली में बाय में चल रहा हो प्राइस, और वो प्राइस अगर डे टाइम फ्रेम पे 20 एस एम ए पे आता है तो एक अच्छा खासा सपोर्ट का काम करता है और वहां से प्राइस फिर से बैक होने का प्रयास करता है। एक मैंने पास्ट में भी आप लोगों को बता रखा है। तो हमें देखना है कि क्या बाजार कर रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे 20 का एवरेज लगाते हैं, 20 दिन का सिंपल मूविंग एवरेज, और यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ पे जब हम ये करते हैं तो क्या दिखता है कि बाजार अपने 20 एस एम ए के पास आकर एवरेज करता है और इसके नीचे क्लोज नहीं कर पाता और फिर खींच के ऊपर लेकर चला जाता है। साथ ही साथ बाजार में एक और चीज आप देखेंगे कि मैंने आप लोगों को सिखा रखा है, आज के अमृतवाणी भी में भी बताया है कि रेजिस्टेंस और सपोर्ट के बारे में। तो previous support is next support, previous resistance is next resistance, ठीक है ना। तो बाजार यहाँ प्रीवियस सपोर्ट था, बाजार आती है उसको तो वेटेज देता ही है, हमारे 20 एस एम ए को भी दे रहा है। तो दो चीजें आपके पास हो जाती है, जैसे यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, तो ये सब चीजें के कारण कि यहाँ पे एक सपोर्ट एरिया आपके पास 20 एस एम ए का है। इसका मतलब कि जब तक 20 एस एम ए के नीचे बाजार क्लोज नहीं करेगी डे टाइम फ्रेम पे, बाजार नीचे नहीं जाएगी।
क्लियर है? और ट्वेंटी एस ए में तो बाजार कैसे ब्रेक करती है आप लोगों को तो पता ही है, या तो सुपर कैंडल बनाएगी या गैप अप और गैप डाउन में जाएगी। तीसरा रास्ता बहुत मुश्किल होता है, एक दो परसेंट का होता है, है ना। तो ये, ये आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं है, आपको पता होना चाहिए सुपर कैंडल या गैप अप गैप डाउन। तो रनिंग मार्केट में है, कोई सुपर कैंडल जैसा नहीं दिख रहा है, चलो हम वहां पे तो सौदा लगाएंगे। तो बाजार में यहाँ ट्वेंटी एस एम ए का एक सपोर्ट दिख रहा है, दिखने दीजिए, कोई बात नहीं। तो एक एक चीज यहाँ पे मिल गया कि ट्रेंड को ये नीचे जाना नहीं चाहता है। अब थोड़ा सा हम लोग इसमें बड़े टाइम फ्रेम पे भी जाकर देखेंगे कि यहाँ पे क्या पिक्चर चल रहा है। तो ये वीकली टाइम फ्रेम है, ठीक है ना। वीकली टाइम फ्रेम पे याद होगा मैंने कहा था कि यहाँ पे दो, दो तीन वीक यहाँ पे नाटक कर सकता है इस जोन में। वो इसलिए नाटक कर सकता है कि यहाँ पे हमारे बैंड का एक रेजिस्टेंस जोन भी आ रहा है, देखिए, है ना। ये अपर लेवल जो बैंड का होता है ये रेजिस्टेंस होता है और निचला जो जोन होता है मीडियम का ये सपोर्ट जोन होता है। ये चीज आपको याद रखना है। तो यहाँ पे जब प्राइस आती है तो एक बार वो रेजिस्ट करता है, इसके ऊपर जाने में इसको कठिनाई होती है, इसके ऊपर जब जाएगा तो उसे बैंड ब्लास्ट करके ही जाना है और बैंड ब्लास्ट करने के लिए काफी वॉल्यूम की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। एक यहाँ हमारा एक रेजिस्टेंस बन रहा है बैंड के द्वारा और प्राइस के द्वारा भी आप देखेंगे यहाँ पे बाजार रेजिस्ट किया है और यहाँ पे रेजिस्ट किया है, क्लोज नहीं कर पाया है तो रेजिस्टेंस ही है, ठीक है। वन टू और इस जोन में भी ये रेजिस्ट कर रहा है प्राइस, है ना। तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस भी है जो प्राइस के द्वारा पास्ट में बनाया गया था और यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर बोलते हैं, ब्रेकआउट फेलियर हुआ था। तो मोस्ट ऑफ केस ये एक जोन एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन है, क्लियर है। लेकिन उसके साथ ही साथ एक यहाँ ये देखना है, बाजार बुलिश है, रेजिस्टेंस पे है। हमारी monthly time frame, monthly time frame का जो बैंड है यहाँ ए पे आता है 18,660 से लेके 18,700 का जोन में है। तो समटाइम टच करता है, समटाइम नहीं करता है, 100-200 पॉइंट से रह जाता है। क्योंकि मंथली टाइम फ्रेम है तो 100-200 पॉइंट से रह सकता है। जैसे पास्ट जो वीडियो थी हमारी, हमने उसमें बताया भी था कि, और Telegram के माध्यम से भी अपडेट किया था कि वहां पे 18,400 प्लस के आसपास रेजिस्टेंस दिख रहा है, तो बाजार एक बार वहां तक गई भी थी ट्वेंटी एस एम ए के पास। तो एक ये जोन यहाँ पे दिखा रहा है, क्लियर है। मतलब बाजार एक रेजिस्टेंस के पास आकर खड़ा है। अब रेजिस्टेंस के पास आकर खड़ा है, इसका मतलब ये नहीं कि बाजार गिर जाएगी अभी, क्योंकि प्राइस जब तक हमें नहीं कहेगा कि मुझे गिरना है, हमें मानना नहीं है। हमारी गट्स फीलिंग की यहाँ दो पैसे भी वैल्यू नहीं है इस बाजार में, ठीक है।
अब क्या है कि वो माने कैसे, जब 20 एस एम ए डे के नीचे बाजार क्लोज कर जाएगी तो हम थोड़ा सा बियर की ओर आगे बढ़ेंगे। क्लियर है, ये ध्यान रखिएगा। तो अभी 20 एस एम ए डे के नीचे नहीं किया है तो किसी प्रकार के बियर पोजिशनल के लिए नहीं सोचना है। एक दिन दो दिन के लिए आवरली चार्ट पे बाय सेल आता रहेगा तो वो जो ट्रेडर माइंडसेट के हैं वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट पोजिशनल के 20 दिन 25 दिन के लिए लगातार सेलिंग प्रेशर में रहे तो उसके लिए हमें डे टाइम फ्रेम पे बाजार को अपने 20 दिन के एवरेज, मतलब एक महीने के एवरेज के नीचे ट्रेड करने की आवश्यकता है, तब जाकर करेंगे। दूसरी चीज मंथली पे यहाँ पे आप देखेंगे कि वन टू कंफर्म कर चुका है, थर्ड बन रहा है, तो इसकी जो क्लोजिंग है मई मंथ की, अगर इसके क्लोजिंग प्राइस, जो इसका क्लोजिंग प्राइस आपका आता है अठारह हजार पैंसठ, एटीन थाउजेंड सिक्सटी फाइव, तो इसके ऊपर हो जाता है, संभावना ज्यादा है इसके ऊपर होने की, हो जाता है। तो ऐसे भी प्राइस को ये कंफर्म करेगा कि अभी तो बुलिश ही है, हम बेयरिश नहीं है। तो प्रयास कीजिए कि कोई डाउन पोजीशन मिले तो वहां पे हम लोग बाइंग करके चलेंगे, कॉल को बाइंग करेंगे, कॉल साइड स्प्रेड बनाएंगे, पुट साइड क्रेडिट स्प्रेड बना लो, ये सब कर लो, वो कर सकते हैं। ठीक है, हाँ ट्वेंटी एस एम ए से नीचे अगर प्राइस क्लोज कर जाती है तो फिर आगे देखेंगे। तो नेक्स्ट वीक के लिए यही है कि twenty S M A as a support market को ऊपर जाना चाहिए और उसको वेट लेके देखेंगे। रही बात नोट की बंदी की, 2000 की नोट बंद हो गई है तो उसका मार्केट पे बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, हल्का फुल्का प्रभाव पड़ सकता है क्योंकि मार्केट आपको सरप्राइज करने का कोशिश करेगा, लेकिन बहुत बड़ा जैसे पिछली बार हुआ था उस तरह का कुछ होने की संभावना कहीं भी नहीं दिख रहा है बाजार में। ठीक है, तो हम लोग tecnical देखेंगे, बाकी चीजें तो Moh Maya है, वो आने जाने दीजिए। तो बाजार कुल मिला के है कि हम बुल साइड में अभी हैं, अभी बियर साइड में नहीं है। जब ट्वेंटी एस एम ए के नीचे प्राइस गैप डाउन से हो जाए या सुपर कैंडल से हो जाए तो हम मानेंगे। आपको याद होगा हमने Telegram के माध्यम से एक चीज और भी कहा था, किसी स्टूडेंट ने पूछा था कि सर बाजार कब गिरेगी। मैंने कहा ऐसी मार्केट जब गिरती है तो दो ही तरीके से मोस्टली गिरती है। पहला कि गैप अप होगा और ओपन हाई बनाएगा और उसके बाद प्राइस तेजी से नीचे गिर जाएगा, बड़ी सी ओपन हाई की कैंडल बनेगी डे टाइम फ्रेम पे, वो चार पांच दिन के जो ट्रेड होता है उसको एक ही दिन में काट देता है, तो मान लिया जाता है मार्केट में सेल आ गया। एक दूसरा तरीका होता है कि एक अच्छा खासा गैप डाउन होता है, अच्छा खासा गैप डाउन मतलब डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का गैप डाउन हो जाएगा निफ्टी में, सौ प्लस ही रहना है, और उसके बाद वो गैप डाउन सस्टेन कर जाता है, तो उस केस में भी बाजार में एक छोटी सी गिरावट आ जाती है और वो ट्वेंटी एस एम ए के नीचे क्लोज करता चला गया तो गिरावट फिर बढ़ सकती है। ये दो तरीका मोस्टली होता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, तो इसलिए आप लोग इस चीज का ध्यान रखिएगा बाजार बुल साइड में। क्लियर है ना? चलिए, तो एक बाजार को आपने समझ, ऐसे देखिए इस प्रकार से बाजार के बारे में एनालिसिस आप खुद से कर सकते हैं, आपको किसी पे डिपेंडेबल होने की जरूरत नहीं है। एक चीज मैं आपको बता देता हूं trading के लिए, कि होता क्या है trading में। जब आप लोग या इन्वेस्टिंग में जब हम मार्केट में आते हैं तो एक जर्नी होती है, एक जर्नी होती है जो इसको हम बोलते हैं लर्निंग प्रोसेस। लर्निंग प्रोसेस की जर्नी से हर किसी को गुजरना है, आपको उसी से धीरे धीरे बढ़ेंगे। दिक्कत ये आती है कि आपके पास जब कैपिटल साइज छोटा होता है या वो कैपिटल काफी मेहनत का आपके पास बैठा रहता है पैसा, और आप इस मार्केट में आए हो कि चलो जी इसमें कैरियर बनानी है और विदाउट लर्निंग, तो वहां पे ये प्रोसेस आपको फॉलो करवाएगा बाजार, और उसमें काफी पेन होता है। पेन का मतलब होता है कि जब बाजार में आप फर्स्ट इंटर कर गए, मैं थोड़ा सा स्टोरी को लंबा कर देता हूँ, इसको समझने का प्रयास कीजिएगा, जिससे हो सकता है कि परेशानी आपके अंदर हो तो वो दूर हो जाए। और ये मैं समझता हूँ कि बहुत लोगों की भी परेशानियां हो सकती है। ये हमारे साथ भी होता है, हर किसी के साथ भी होता था, हमारे साथ भी होता था, तो हमें लगता है कि आप लोगों में से भी बहुत लोगों के साथ ये हो सकता है। जब इस बाजार में आपको इंटरेस्ट गेट मिल जाती है, एंट्री पास मिल जाती है और आप इंटर होते हो, और जब भी एंट्री हो गए तो मोस्टली ऐसा देखा गया है कि आपका कोई दोस्त, मित्र, रिश्तेदार आपका एक डीमैट अकाउंट खुलवा देगा, या आप इसमें आ जाएंगे, या आप ऑफिस में काम कर रहे हैं, किसी मित्र को देखे आपने कि वो ट्रेड कर रहा है तो आपने देखा अरे क्या करते हो, उसको देख के आपने भी एक अकाउंट खुलवा लिया। इस तरह से बाजार में आपकी एंट्री हो जाती है। बाजार में जब आपकी एंट्री होती है, पहला तरीका। दूसरा तरीका होता है कि आपको लगता है कि चलो मेरा एक साइड इनकम होना चाहिए, खासकर जो जॉब वाले हैं तो सोचते हैं कि साइड इनकम होना चाहिए तो चलो बाजार में आ जाते हैं, मार्केट से बढ़िया तो कुछ है नहीं है, जॉब करते हुए भी साइड इनकम कुछ होगा, और बाजार में इंटर कर जाते हैं। और इंटर करते हैं तो देखते हैं कि छोटा पैसा पहले लगाकर देखते हैं, बड़ा पैसा नहीं लगाएंगे, छोटा पहले लगाकर देखते हैं। और जब आप छोटा लगाते हैं तो बाजार कुछ दिन आपको पैसा देता है, ये बाजार की नियति है। और उसके बाद फिर लालच में आप बड़ा पैसा लगाते हैं और बाजार और पैसा लेना शुरू कर देता है। तब एक शुरू हो जाता है नई पिक्चर। अब उसमें क्या होता है कि आपने जो ब्रोकर अकाउंट खुलवाया है, ट्रेडिशनल ब्रोकर, तो वहां से आपको ट्रेड वगैरह मिलने लगता है, चलो मैं ट्रेड करवा देता हूँ, उसके डीलर वगैरह जो होंगे वो पे टिप्स वाले भी रहते हैं, वो भी आपको मैसेज वगैरह आना शुरू हो जाता है। जैसे ही आप अकाउंट खुलवाते हैं, पता नहीं उनको कैसे खबर मिल जाती है, वो आपको मैसेज करना शुरू कर देते हैं कि भाई हम आपको करोड़पति बना देंगे, हम आपको झुनझुनवाला बना देंगे, आप दस लगाओ पचास पाओ, hundred percent guarantee, full guarantee, सारी गारंटी इधर उधर कर देंगे और <laughs> आपको वहां पे डालेंगे। या आप सोशल media के थ्रू किसी से टिप्स ले रहे हैं, कहीं से भी व्हाट्सएप ले रहे हैं, टीवी के थ्रू ले रहे हैं, न्यूज़पेपर के थ्रू ले रहे हैं, व्हाट्सएप आपके जो भी हो, उसमें इंसान फंसता है और वो सिस्टम बहुत दिन चलता रहता है उसके साथ, उसमें भी उसको लॉसेस काफी ज्यादा होती रहती है। और जब वो लॉसेस काफी बड़ा हो जाता है तब आपको समझ में आता है कि हमें सीखना भी है इस बाजार में। अब जब सीखना है बाजार में तो फिर एक सिस्टम चलता है, अब सीखने के लिए भी आप परेशान रहते हो यहाँ वहां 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 वहां, और उसमें भी सही प्रोसेस पता नहीं होता। नतीजा क्या होता है कि आप उसके बाद भी कठिनाई में रहते हो।
तो ये हमारे साथ भी एक टाइम पे हुआ था और इसमें इंसान इतना फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि आपका पैसा डूबता रहता है बाजार में, पाँच छह लाख डूब गया, फिर कहीं से उधार लेके आए, मांग के लाए, फिर डुबाए बाजार में। तो इस तरह से एक डूबने की एक सिस्टम चलता रहता है और आपको लगता है कि कल हो जाएगा, अब कल हो जाएगा। और कोई व्यक्ति अगर आपको कह दे कि बाजार मार्केट को छोड़ दो, आपके मेनली घर वाले आपके दुश्मन बन जाते हैं, सब लोग मजाक उड़ाने लगते हैं सोसाइटी में, और वो कहते हैं कि छोड़ दो, तो आपको लगेगा मेरा दुश्मन है जो छोड़ने की बात कर रहा है। मतलब सारी चीज छोड़ने की कह दो मंजूर है, मार्केट छोड़ने के मत बोलो। मेरे साथ भी होता था, इसलिए मैं अपने एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, कोई भी अदरवाइज ना लेना, मैं इसका रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये मैं किसी और व्यक्ति के बारे में नहीं बता रहा हूँ। मुझे लगता है हमारे साथ होता था तो सबके साथ होता होगा, आई थिंक, ठीक है ना, क्योंकि इंसान ही है ना, फीलिंग सबकी सेम होती है, इमोशन सबकी सेम होती है। अगर आपके साथ होता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा कि हाँ सर हमारे साथ ही होता है, तो शायद इसको आप छोड़ दोगे इस तरह से, है ना। तो ये सिस्टम चलता है और इसमें सालों लग जाता है, इंसान फ्रस्ट्रेशन की स्थिति में आ जाता है। और मान लो कि आप अगर जॉब में हो तब तो उधर से थोड़ा सा पैसा आ रहा है, जॉब में नहीं हो तो व्यक्ति और फ्रस्ट्रेट हो जाता है। फिर आपकी हो सकता है कि जमीन जायदाद बिक जाए और भी पैसा कहीं से आओ, कर्ज में बुरी तरह डूब जाओ। मेरे पास तो ऐसा है, मैं तो कुछ लोग तो सुसाइड भी कर लेते हैं इस बाजार में आकर, क्योंकि वो उनके पास कुछ बचता नहीं है। मैंने पहले भी कहा है कि ये बाजार में आपका सिर्फ पैसा नहीं जाता है, ये बाजार में जब आप आते हो तो बाजार कहता है कि आपकी नॉलेज की और आपके पैसे की एक बेमिसाल टेस्टिंग हो, मतलब जिसकी मिसाल नहीं दी जा सकती, वो सिर्फ आपका होगा। और वो टेस्टिंग होगा तो सिर्फ पैसे की हुआ, नॉलेज के हुआ। उसके बाद बाजार में अगर आप को जब परीक्षा लेना शुरू करेगा तो आपका मोराल छीन लेगा, आपका कन्विक्शन छीन लेगा, आपके हाथ कांपेंगे खुद से ट्रेड लेने में, खुद से एग्जिट करने में, आप दूसरे पर डिपेंडेबल हो जाओगे। हर चीज आपकी छीन लेगा, आपकी हैप्पीनेस छीन लेगा, इवन कितने को तो भविष्य, बच्चों का भविष्य तक छीन लेता है बाजार। काफी ब्रूटल है और काफी ईमानदार भी है। अगर आप सही हो तो ईमानदारी से सब कुछ दे देगा, मतलब जितना छीना है उससे कई गुना ज्यादा आपको दे देगा। मतलब आपने जो ड्रीम देखा उस ड्रीम से भी आपको आगे का देने की क्षमता रखता है। ये सागर है पैसे का, समंदर है। बट वो कहते हैं ना कि समंदर में सब लोग लोटा लेके आते हैं कि समंदर का पानी लेकर जाएंगे, और समंदर उनका लोटा भी रख लेता है। तो ये स्टोरी है, अभी आपको समझना है कि एक नॉर्मल बिजनेस की तरह ट्रीट कीजिए, नॉर्मल education सिस्टम की तरह ट्रीट कीजिए, पहले सीखिए, समझिए और उसके बाद छह महीने, साल भर, डेढ़ साल टाइम दीजिए बाजार को, छोटे क्वांटिटी में, ज्यादा क्वांटिटी की जरूरत नहीं है। छोटा को अगर आप एफएनओ में काम करते हैं, एक लॉट दो लॉट में कर रहे हैं, बस हेजिंग के थ्रू कर रहे हैं, बिल्कुल प्राइस को देख के कर रहे हैं। गुजराती में कहावत है ना, भाव भगवान छे। इस प्रकार से जब आप काम करते हैं और टाइम देते हैं इस बाजार को, साल भर डेढ़ साल, एक टाइम आपका आता है कि आप एक बेहतर परिस्थिति में आ जाते हो, बाजार को समझने लगते हो, बाजार आपको देना शुरू कर देता है और फिर आप आगे बढ़ जाते हो। और इसमें एक चीज का जरूर याद रखना है आप लोग इस लर्निंग फेज में कि आपको ट्रेंड को फॉलो जरूर करना है। जैसे कि अभी मैंने स्टार्टिंग में ट्रेंड के बारे में बताया कि देखो ट्रेंड है। अब आप में से कुछ लोगों को लग रहा होगा मार्केट सेल में है, मार्केट बाय में, मार्केट पे तुक्का क्यों लगाते हो सेल बाय? तुक्का लगाना है तो ट्रेंड पे लगाओ। जब तक ट्वेंटी एस एम एस से ऊपर हो कॉल, नीचे जाओगे पुट। और कॉल भी कहा, अगर मार्केट गिर रहा है आवरली टाइम फ्रेम पे हिलेगा मिलेगा तो नहीं, ट्वेंटी एस एम के पास आएगा तब भी, बीच में तो हम है ही नहीं। या तो हम सपोर्ट पे या तो रेजिस्टेंस पे, बीच में हमें ट्रेड में लेना ही नहीं है। पैसा भी दोगे ना कि भाई पैसा दे रहा हूं ले लो, नहीं लेंगे, ए वाली नियति रखो। तो क्या होगा कि बाजार में आपकी तकलीफ बहुत ही कम होगी, आप बेहतर बन जाओगे। और बाजार में सीखने के लिए बहुत चीजें हैं, लॉट ऑफ चीजें हैं। कोशिश करो कि genius in all master in one, सीखें सब कुछ, मास्टरी एक में कर लो। एक प्रयास रहे आपका, ये तय है कि थोड़ा सा वक्त लगेगा बट जीत जाओगे, इसमें कोई डाउट नहीं। कभी भी अपने आप को संदेह मत करना। और मैं आपको बता रहा हूं कि यू आर द बेस्ट, ये इसलिए मैं बता रहा हूं यू आर द बेस्ट, क्योंकि आपका पैसा है, आपका इमोशन से कमाया हुआ पैसा है, आपके हार्ड वर्क का पैसा है। उस पैसे की हिफाजत इस दुनिया में कोई और आपसे बेटर कर ही नहीं सकता है। आपसे बेहतर फंड मैनेजर कोई हो ही नहीं सकता इस दुनिया में। इस बात को याद रखना। जो इमोशन आपका पैसा आएगा तो हैप्पीनेस होगी, जाएगा तो जो कष्ट होगा, जो आप उसको फील करोगे वो कोई व्यक्ति नहीं कर सकता। तो इसलिए आपको अपने पैसे का फंड मैनेजर खुद बनना, खुद सीखना है, खुद आगे बढ़ना है, फिर आपको यह असंभव नहीं लगेगा। आप देखो सेबी का डाटा आता है कि 11% इंडियन हैं जो अर्न कर रहे हैं, 89% लूज कर रहे हैं। उसके बाद भी आप नहीं समझते हो कितना हार्ड बिजनेस है। इसलिए तो मैं कहता हूं कि बिजनेसमैन का बिजनेस है। यहां सपने बेचे जाते हैं और सपने के सौदागर बहुत हैं और सपने के खरीदार उससे भी ज्यादा हैं। सवाल है आपके सपने हैं, आपको सपने खुद से लग रहा है कि नहीं करेंगे, किसी का हेल्प ले लें, आपके सपने आप खुद पूरे करोगे ना, आपके सपने इसके सौदागर बैठे हैं। तो इन सपनों पे नहीं रहना, आपको सीखना है, लर्न करो ना, सीखने में क्या जाता है, खूब मेहनत करो, समय दो इस बाजार को। एक एमबीए करने के बाद दो साल लगते हैं, दो साल के बाद भी उसको एक दो साल धक्के खाने पड़ते हैं, बढ़िया पैकेज नहीं मिलता है, चार पांच साल लाइफ का देता है। उस एमबीए तक पहुंचने के लिए उसे बचपन से पढ़ना पड़ता है बीस साल, तब जाकर उस स्थिति में इंसान आता है, तो उसे बढ़िया पैकेज मिलता है, लाइफ स्टाइल बदलता है। या किसी भी प्रोफेशन में पढ़ते हुए, आप एमबीबीएस करते हो, आप आईआईटी करते हो, कुछ भी करते हो, तो पढ़ते हो ना, पूरी उम्र लगाते हो, तो पूरी उम्र की वो कमाई होती है। ऐसा कैसे हो सकता है इसमें कि आप इसमें आते हो आज से, इधर से पैसा डालते हो सौ रुपया, उधर से पांच सौ निकाल लेते हो, ऐसा कैसे हो सकता है? वो सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा इस बाजार को। एक दो बार तुक्का लग जाए ठीक है, इसलिए समझो, सीखो ये प्रोसेस को, हर किसी के साथ होगा, जो ट्रेडर होगा उसके हर साथ होना है, जो इन्वेस्टर, और इन्वेस्टिंग आती नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, वो इसलिए बता रहा हूँ थोड़ा सा कि आप समझो हम लोग किसी की जीवनी पढ़ते हैं, झुनझुनवाला साहब का, वॉरेन बफेट साहब का, तो आप लोग उस जीवनी में पढ़ने में या आपको एक चीज से मतलब मिसगाइड कर दिया जाता है, जहां मुझे लगता है कैसे एक रिटेलर को मिसगाइड किया जाता है, इसको यूं समझो, जानबूझ के किया जाता है, अनजाने में किया जाता है, मुझे नहीं पता, मैं अपनी एक्सपीरियंस बता रहा हूं। कहा जाता है कि कोल इंडिया में 1980 में इतना इन्वेस्ट करता तो इतने सौ करोड़ हो जाता, एमआरएफ में 1999 में इन्वेस्ट करता तो इतने करोड़ हो जाता, इस में इतने करोड़ इन्वेस्ट <laughs> हजार करता या इतने लाख तो इतने करोड़ हो जाता, मतलब दस हजार investment करते पचास करोड़ हो जाता, एक करोड़ हो जाता, दस करोड़। तो हमें लगता क्या है रिटेलर माइंडसेट को, यार इतना इन्वेस्ट करते और इतना पैसा बन जाता है ना, तो, तो सारे सपने ही पूरे हो जाएंगे अपने। हमें ये नहीं बताया जाता कि ऐसे सैकड़ों शेयर हैं जिसमें कि आपने दस करोड़ इन्वेस्ट किया और आप आज उसकी वैल्यू पचास हजार भी नहीं। इसकी स्टोरी कभी नहीं सुनाई जाती है। तो ये तो हो गई बात। अब आते हैं मेन टॉपिक पे, झुनझुनवाला साहब पे, उन पे आपको बताया क्या जाता है कि आप लार्ज कैप में investment करो, fundamental जो ग्रेट कंपनियां investment करो। तो मैं पूछता हूं कि क्या झुनझुनवाला साहब, क्या वॉरेन बफेट साहब लार्ज कैप कंपनियों में fundamental इन्वेस्ट जो हम बिल्कुल अभी जो जैसे एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है, इसमें इन्वेस्ट करते तो क्या वो झुनझुनवाला साहब बन पाते? क्या वो बफेट साहब बन पाते? मुझे तो लगता है कि आंसर नो होना चाहिए। उन्होंने तो ऐसे कंपनियों में इन्वेस्ट किया जो पांच रुपए, छह रुपए, आठ रुपए की थी। उन्होंने तो ऐसी कंपनियों में इन्वेस्ट किया जो अनलिस्टेड भी थी। आपको ड्रीमर बनना होगा जब आप investment करते हैं तो आपको ड्रीम देखना होगा कि एक कम जो भविष्य की खेती की जाती है, investment मतलब क्या हुआ, भविष्य की खेती करना। वर्तमान में बोया गया बीज भविष्य में बड़ा होगा, दादा बोएगा पोता खाएगा, दैट इज investment. लेकिन दादा बोएगा, बड़ा आम का पेड़ जो हो गया है, जो बूढ़ा पेड़ है, उसको उठा के बो देगा दादा तो पोता थोड़े खाएगा, पेड़ तो सूख जाएगा। दादा बीज बोएगा, छोटा सा छोटा सा पेड़ लगाएगा तब पोता खाएगा। तो आप उनकी स्टोरी पढ़ते तो ये चीज आपको भुला दी जाती है, आपको नहीं बताई जाती कि उन्होंने क्या किया था। तो हम एक आम आदमी, एक रिटेलर कैसे कर सकते हैं? तो आप इसको समझिए समझदारी से, उस ओर बढ़िए जहां दुनिया नहीं जा रही है, उस ओर बढ़िए बाजार में जो आपको सिखाई नहीं जा रही है, बताई नहीं जा रही है। यहाँ कोई इस बाजार में आपका शुभचिंतक नहीं है। सभी को अपने उल्लू सीधा करना है। भरोसा खुद पे कीजिए, खुद से आगे बढ़िए, बाकी सब Moh Maya है, ठीक है ना। तो ये आज का बाबा N k Sir का आज का ये प्रवचन याद रखिएगा, जीवन में कभी ना कहीं काम आ जाएगा। मुझे लगा कि आज संडे है तो आप लोगों के साथ बैठे दो चार बातें हो, हो सकता है हमारी बातें थोड़ी कड़वी हो, हो सकता है कि हमारी बातें किसी को अच्छी ना लगे, बट मेरी एक्सपीरियंस मैं आपको बता रहा हूँ, किसी को बुरा मानने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये हमारा है, अपना है, पर्सनल है। और मुझे लगता है कि हमारे जैसे कुछ मुट्ठी भरी लोग, एक लोग ही अगर इस बात को समझ लें, वो अपना भला कर लें, तो मेरा काम तो हो जाता है ना। बाकी चीजें जीवन में आनी जानी है सर, है ना। चलिए तो ये हो गई। अब थोड़ा सा ब्रेकआउट ब्रेकडाउन के बारे में समझ लेते हैं। ज्ञान तो रोज हम देते ही रहते हैं, ज्ञान पीने से कोई कुछ होना है नहीं। एक क्लास में स्प्रेड पे भी आप लोगों का लेना चाहेंगे। मुझे लगता है option में स्प्रेड में लोग नहीं समझ, option की बाइंग में भी लोग नहीं समझ पाते। बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है बाइंग में। हम नेक्स्ट मंथ के option में जब बाइंग करते हैं तो इससे हमारा दस पॉइंट बारह पॉइंट होता है। हम उस पर भी एक क्लास लेना चाहेंगे, आप लोगों को लाइव क्लास लेंगे बुलाकर, ठीक है ना। और उसके बाद देखेंगे, उसमें क्वेश्चन आंसर भी हो जाएंगे, तो जिसका फायदा आप लोगों को मिलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग है। तो शायद बायर माइंडसेट है तो चेंज हो जाएगा। मुझे लगता है इंडेक्सेस में बायर ज्यादा पैसा लूज करते हैं, अर्न भी करते हैं, लूजिंग वाले ज्यादा है, तो उस पर हम एक जरूर क्लास लेना चाहेंगे, ठीक है ना। कैश पे तो फिर मौका मिलेगा तो फिर देखेंगे। चलिए सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात कर लें। जो आज का हमारा अमृतवाणी है, उस अमृतवाणी में भी मैंने बताया है, उसको ही थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें आप लोगों के लिए कि मार्केट अपने पिछले प्रतिरोध और पिछले समर्थन का काफी सम्मान करता है, और एक बार पीआर प्रीवियस रेजिस्टेंस टूट जाए तो अगला सपोर्ट के रूप में वो काम करने लगता है, ठीक है। तो समझिए इस बात को, इसे हम कैसे समझेंगे। अब बाजार को यूं समझिए, आप लोग देखते होंगे बहुत से लोग ट्रेंड लाइन लगाते हैं, ट्रेंड लाइन को लगा देते हैं, ट्रेंड को आइडेंटिफाई करते हैं कि ट्रेंड किस साइड में है। ट्रेंड लाइन क्या है? ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने का तरीका है कि ट्रेंड मार्केट का ट्रेंड किस साइड में है। तो जब सपोर्ट और रेजिस्टेंस की हम बात करते हैं तो आपको ये समझना होगा कि क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस एक ही प्रकार के होते हैं? तो आंसर है नहीं। सपोर्ट और रेजिस्टेंस तीन प्रकार के होते हैं, मैं आपको बताता हूं। एक ऐसा सपोर्ट और रेजिस्टेंस जिसको हम बोलते हैं स्टैटिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, जो कि चेंज नहीं हो सकता है आने वाले भविष्य में, जो प्राइस के द्वारा बनाया जाता है, और कुछ इंडिकेटर भी ऐसे हैं जिसके द्वारा बनाया जाता है, जिसे हम कहते हैं स्टैटिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। एक होता है dynamic support and resistance. English थोड़ा मेरा इंग्लिश जैसा हो सकता है, मैं हिंदी मीडियम हूं इसलिए इसका आप लोग संधि विच्छेद करके खुद सीख लीजिएगा, है ना। ज्ञान मिलना चाहिए, ज्ञान किस रूप में मिलेगा नहीं है, हर किसी की लैंग्वेज अलग होती है, आपको सीखते रहिए, आप अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर लीजिए, है ना। आप तो स्मार्ट हैं, कर सकते हैं।
तो एक स्टैटिक हुआ, एक हुआ dynamic. Dynamic support and resistance उसे कहा जाता है जो कि प्राइस के एवरेज के द्वारा मिलके बनाया जाता है, जो कि भविष्य में चेंज हो सकती है। वो इसलिए चेंज हो सकती है कि कोई भी एवरेज, जब प्राइस बढ़ता है तो उसका एवरेज भी बढ़ता है, जब प्राइस गिरता है तो उसका एवरेज भी गिरता है, जिसके कारण डायनेमिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो एवरेज के द्वारा बनाया जा सकता है वो चेंज हो सकता है। ठीक है। और एक तीसरा सपोर्ट और रेजिस्टेंस होता है जिसे हम साइकोलॉजिकल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस भी कहते हैं। वो एक पॉइंट होता है जैसे अठारह हजार, उन्नीस हजार, ये सब, या ट्रेंड लाइन। ट्रेंड लाइन जो कि आज है वो ट्रेंड कहीं और ट्रेंड लाइन में चला जाएगा, लेकिन वो काफी कंफ्यूज करता है, उसमें काफी एक्सपर्टीज की आवश्यकता पड़ती है। तो साइकोलॉजिकल में आप जीरो जीरो लाइन के मानिए सत्रह हजार, अठारह हजार, उन्नीस हजार, जब भी इंडेक्स की बात कर रहे हैं तो जब भी वो आता है तो वहां पे कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस देखने को मिलता है। जैसा कि आप समझिए कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनता कैसे है। जैसे मान लो कि यहाँ पे आपको सेलर ज्यादा है, सौ आदमी है, सौ आदमी के पास एक एक रुपया से है, तो यहाँ पे जाकर साठ आदमी है जो बार बार सेल कर रहा है, इसको लगता है कि नहीं यहाँ पे बाजार गिर जाएगी या मेरा प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं, तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बन गया। नीचे यहाँ पे खरीदार ज्यादा है तो सपोर्ट बन गया। उसमें भी आप लोग एक चीज और बड़ा ही इंटरेस्टिंग चीज आपको मैं बताता हूँ, बहुत ही यूनिक है, हो सकता है कि दूसरे लोग इस पे एक वीडियो बना दें, है ना। आप अक्सर देखते होंगे कि आपने कोई शेयर लिया, मान लो कि आपने पांच सौ रुपए पे कोई शेयर को खरीदा है, फाइव हंड्रेड पे आपने शेयर को खरीदा, अब वो शेयर गिर के हो जाता है तीन सौ रुपए या तीन सौ पचास रुपए गिर जाती है, ठीक है, चार सौ गिर जाती है, मतलब गिर जाती है अच्छी खासी। और गिरने के बाद जब भी वो पांच सौ रुपए के आसपास आएगा ना, वो फिर से गिर जाता है। क्यों गिर जाता है उसके पास आकर फिर से? मोस्ट ऑफ केस में, हमेशा नहीं, मोस्ट ऑफ केस में सौ बार में मान के चलो कि सेवेंटी टाइम वो गिर जाता है। वो इसलिए होता है कि जो व्यक्ति ने पांच सौ पे पोजीशन बनाया था, वो जैसे ही तीन सौ पचास सौ प्राइस उठ के पांच सौ आता है, वो अपना बेच बेच के भागता है। उसे लगता है कि मेरा प्राइस आ गया, आप बेच देते नहीं तो फिर से गिर जाएगा। तो जब वो बेचना शुरू करता है ना, तो प्राइस ऊपर जा नहीं पाता है, बायर सपोर्ट नहीं मिलता, फिर से गिर जाता है। और वो तब तक गिरता रहेगा जब तक कि वो जो खरीदार थे वो बेच ना दे। वो जैसे ही बेच देंगे वो प्राइस एक गैप अप लेगा, क्योंकि वहां पे अब कोई है ही नहीं, और ऊपर निकल जाएगा और सस्टेन कर जाएगा, और फिर प्राइस तेजी से निकल जाता है। यही कारण है टेक्निकली कि वो गैप अप होता है, और फिर वो प्राइस जो गैप अप का वो एक सपोर्ट की तरह काम करने लगता है। इसीलिए कहा गया है previous resistance is next support, previous support is next resistance. मैं उल्टा आपको चलना है, ये याद रखना है।
ये tecnical टर्म आपको समझेंगे तब ना। सिर्फ कैंडल कैंडल खेलने से क्या होगा? सत्रह प्रकार के चार्ट होते हैं, ग्यारह प्रकार के मूविंग एवरेज होते हैं, कितना पढ़ोगे तो ये समझिएगा। तो इसके कारण ये सब चीजें दुर्घटनाएं होती हैं। तो इस कहानी से क्या सीखने को मिला कि जीवन में कभी भी आपने कोई शेयर लिया चार सौ रुपये का और दोबारा वो गिर के प्राइस दो सौ गया और दोबारा चार सौ आया तो बेचना नहीं है, पूछना है प्राइस से कि भाई आप चार सौ से गिर के दो सौ गया दोबारा आ रहे हो तो हमको इनविटेशन दे रहे हो क्या कि निकल जाओ, नहीं बेचना है। वो दो जैसे ही वहां एक बार गिरेगा, मैं आपको बता रहा हूं, जब गिरेगा तो वहां पे हो सकता है कि आपको खरीदना हो सपोर्ट पे कोई खरीद लीजिए, क्योंकि फिर से उसको अब ऊपर आना है, अब वो नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि जो प्राइस एक बार नीचे चला गया वो इजिली ऊपर नहीं आना है, वो आखिरी रिटेलर को बाहर करवा देगा। सारे रिटेलर रोते रहेंगे कि मेरा बढ़ता नहीं है, बढ़ता नहीं, तो बेच के निकल जाएंगे, वो प्राइस फिर से ऊपर भाग। ये नियम है। इसी कारण तो आपके खरीदते ही प्राइस गिर जाता है, आपके बेचते ही प्राइस बढ़ जाता है। आप जब तक रखे रहो वो नहीं बढ़ेगा, जिस दिन बेचोगे उसी दिन बढ़ेगा। तो ये सब स्टोरी होती तो इसी कारण है। तो ये साइकोलॉजिकल फैक्ट आपको समझना होगा। जब तक इस चीज को नहीं समझेंगे, trading is 90% इमोशन या इन्वेस्टिंग भी। लोग मेरे पास आते हैं कभी कभी, कहते हैं कि सर मुझे कोई मल्टी बैगर stock बता दीजिए। तो मैं सोचता हूँ कि चलो मैं मल्टी बैगर stock बता भी दिया तो क्या तुम उसको राइड कर पाओगे, तुम्हारे अंदर वो क्षमता है? तो हाँ सर मैं उसको राइड कर पाऊँ। तो कभी कभी मैं अपना कोई stock लिए हुए हूँ, पास में बैठा तो देखो ये वाला मैंने लिया है, तुम देख लो। हाँ सर सर मैं ले लेता हूँ, उसने ले लिया। मान लो सौ रुपए का stock लिया, अब वो गिर के हो गया पैंसठ रुपए, साठ रुपए, फोर्टी परसेंट गिर गई भाई ना सर। व्हाट, अब साठ तो छोड़ो, <laughs> एटी आ जाता है ना, eighty five. Sir what to do, what to do, what to do. मैं तो अरे मेरे पास तो पड़ा हुआ है जी। तो सर अब क्या करें सर बताइए। मैंने कहा कि अब बताओ तुम मल्टी वगैरह कैसे राइड करो, सौ के stock जब साठ आया तो तुम कर रहे हो कि सर व्हाट टू डू, तो सौ का दो सौ जाएगा तो भी तो पूछोगे सर व्हाट टू डू, तुम राइड कैसे कर पाओगे, संभव ही नहीं है। तो ये सीखने में बड़ा इमोशन लगता है, बड़ा हार्ड सब्जेक्ट है इन्वेस्टिंग, आसान नहीं है। हम स्टोरिया पढ़ पढ़ के धनवान नहीं हो सकते हैं। सपने पूरे करने हैं तो सपने में नहीं जीना है ना। इसके कारण सपोर्ट रेजिस्टेंस जो भी मैंने बताया वो होता है। टॉपिक अलग अलग है, मैंने कहा ना कि रैंडम आज होगी क्लास, आज आप लोग को मैं रैंडम सिखाने वाला हूँ और जो समझदार लोग हैं, जो सीखना चाहते हैं, उन्हें बड़ा मजा आएगा। अब बाकी लोग तो बोर होते ही हैं ना, उसके लिए तो अच्छे अच्छे मार्केट में चैनल है, आप वहां पे देखिए बहुत सारे चीजें हैं। यहाँ तो गरीब के पास यही मिलेगा आपको सीखने के लिए। तो ये सपोर्ट रेजिस्टेंस को इस तरह से हम लोग यूज करते हैं। तो जब भी सपोर्ट के पास प्राइस गैप अप से जाता है तो वहां हम कोई भी दूर की कॉल बाय स्टोरेज कर ले सकते हैं, पुट बाय कर सकते हैं, तो उसको करके आप ट्रेड कर सकते हैं। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस को इसी तरह से मार्क करके ट्रेड करने का प्रयास करेंगे। और मार्केट में जितने भी option सेलर वगैरह होते हैं वो मोस्टली सपोर्ट और रेजिस्टेंस का ही यूज करते हैं, याद रखिएगा। तो बहुत प्रकार के सपोर्ट रेजिस्टेंस मैंने बताए, उन सबको ऑब्जर्व कीजिए, उन सबको सीखने का प्रयास कीजिए इस बाजार में। मैं कोई आज tecnical इंडिकेटर या कुछ भी नहीं आज बताने वाला था, मैं बस आपको जो मेन ज्ञान है बाजार की, जो आपको सीखने की बहुत जरूरत है, शायद कोई ना बताए इस इन चीजों को, तो मुझे लगा कि आप लोगों से एक बार डिस्कस करनी चाहिए, इसकी बहुत ही आवश्यकता है आम आदमी को। नहीं तो ये बाजार उन आम आदमी को चूस कर आम की गुठली की तरफ फेंक देगा, वो बाजार रह जाएंगे ऐसे ही कि आए थे तो झुनझुनवाला बनने, पर बाजार ने तो झुनझुना पकड़वा दिया, ना बजा सकते हैं ना डुला सकते हैं, पास में रखे रहो। तो ये चीजें हैं बाजार की। तो मेरा आप लोगों से जहां तक ओपिनियन है कि सीखिए, कोई और रास्ता तो है नहीं, करो या मरो, क्योंकि एक बार जो इस बाजार में आ गया वो छोड़ के वापस नहीं जा सकता। ये बाजार कहता है यहाँ पे आने का रास्ता है, जाने का कोई रास्ता नहीं है, विजय या वीरगति, कोई उपाय नहीं है। आप जाना भी चाहोगे तो बाजार आपको बुला लेगी, छोड़ोगे भी छह महीने साल भर बाहर रहोगे फिर आ जाओगे, ये बाजार से संभव नहीं। इसलिए सीखिए, प्रॉपर वे में सीखिए, कोई एक पे फोकस कर लीजिए, बाजार आपको आगे बढ़ा देगी। आप देखो ना, कैश ट्रेड, लोग कैश trading की बात ही कोई नहीं करता है, जो सबसे बेहतर है उस पे भी मैंने बास्केट के थ्रू आप लोगों को बताया कि पैसा बनता है। और एक नहीं, कम से कम लगता है आठ दस बास्केट मैंने दिया, कोई एक बास्केट में हमें बताया कि लॉस है, एक सिंगल आपको नहीं मिलेगा। तो मैंने कैश trading में भी बताया कि पैसा बनता है, तो फिर कहाँ उलझे हुए, हर जगह वही बात है, आपको डिसिप्लिन फॉलो करनी है, आपको समझना है, डू और डोंट, इतनी ही तो कहानी है। और जो मैंने साइकोलॉजिकल फैक्ट बनाई कि रेजिस्टेंस जो पांच सौ पे आप खरीदते हो तीन सौ पे गिर जाता है, और क्यों वहां पे फिर गिरता है, ये जो साइकोलॉजिकल बियॉन्ड द लिमिट जब आप सोचते हो तभी उसी दिन से आपके अच्छे दिन आने शुरू हो जाते हैं। ये बाजार ऐसे ही काम तो करता है। आप जनरल माइंडसेट में रहोगे, बाजार आपको जनरल ट्रीटमेंट करेगी। थोड़ा सा फार अवे आपको जाना है, बहुत बड़ी बड़ी मोटी मोटी बुक्स finance की यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है कि पी रेशियो इतनी है, ओपीएम इतनी है, डी इतनी है। ठीक है, बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि ओपीएम हाईएस्ट हो, पी लोएस्ट हो, ईपीएस हाईएस्ट हो, आरओसी बेहतर हो, डेट नहीं हो, ठीक है, इतना तक ओके। लेकिन इसके आगे सब Moh Maya है, पैसा बनेगा नहीं बनेगा। इसलिए बाजार में कहा गया है पैसा बनेगा ध्यान से, ना कि ज्यादा ज्ञान से। इसी के साथ सेवा समाप्त करते हैं और हम प्रयास करेंगे अब कि आठ दस मिनट का वीडियो बने, प्रयास करेंगे, कोशिश में एक बार शुरुआत कर दिए तो रुकेंगे नहीं। वो कहते हैं ना, वो पुष्पा भाव मैं झुकेगा नहीं, तो वही मैं रुकेगा नहीं वाली बात होगी। तो एक बार प्रयास शुरू कर दिए तो फिर रुकेगा नहीं। पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट आप लोगों के लिए मैं शुरू कर दूंगा, लेकिन सीखो, अंतिम व्यक्ति भी, रिटेलर भी है जो इस बाजार में है, वो समझे। इन्वेस्टिंग करके भी वो बड़ा वेल्थ क्रिएट कर सकता है, trading करके भी उसमें समय लगेगा तो भी कर सकता है, लेकिन बहुत आसान है बिजनेस, बहुत टफ है बिजनेस। इन्वेस्टिंग आपको सीखनी होगी। इन्वेस्टिंग में जो आपको कहानियां सुनाई जाती है वो गलत है, उससे वेल्थ क्रिएट नहीं हो सकता है। आपको उससे ये जरूर हो सकता है कि सेवन परसेंट हमारा इन्फ्लेशन रेट है, आप फिफ्टीन परसेंट का अर्न कर लो, ट्वेंटी परसेंट अर्न कर लो, थर्टी परसेंट अर्न कर लो, लेकिन आपको ये कहा जाता है कि बीस वर्षों में आप करोड़पति बन जाओगे। तो मैं सवाल पूछता हूं कि अभी एज हो गई आपकी पैंतालीस और बीस वर्षों में आपकी एज हो जाएगी सिक्सटी फाइव, पैंसठ। पैंसठ के एज में आपको हेल्थ की जरूरत है, ना कि वेल्थ की जरूरत है। पैंसठ की एज में आपको डंडे लाठी की जरूरत है चलने के लिए, मुस्कुराने की जरूरत है। पैसा लेके क्या करोगे, ऊपर लेकर जाओगे क्या? एक रुपया भी नहीं लेके जा सकते हो। हमें पैसा चाहिए तो अभी चाहिए, दो चार पांच साल के अंदर चाहिए, ताकि मैं अपनी जिंदगी जी सकूं, पूरे दुनिया घूम सकूं, अपनी लाइफ अपने शर्तों पे जी सकूं, जिसको हम बोलते हैं पैसिव इनकम, कि भाई मैं कुछ काम ना करूं, मुझे पैसे, पैसिव इनकम के नाम पे कितनी दुकानें चल गई। तो इन सब में नहीं पड़ना है। आप समझिए, लॉन्ग टर्म सोचिए, लेकिन अपने लिए भी तो सोचे कि हमें चार पांच साल नहीं चाहिए, मुझे कुछ ऐसे investment बताओ। रेट ऑफ चेंज की बात करो, करना है तो, तो लोग कहेंगे रेट ऑफ चेंज क्या होता है। अरे रेट ऑफ चेंज क्या होता है नहीं पता हो, क्या इन्वेस्टिंग करोगे? तो ये सब चीज समझिए। हमारे भी जो जानने वाले मेरे मित्र हैं, स्टूडेंट हैं, हमारे साथ कभी-कभी इन्वेस्टिंग करते हैं, वो बताएं यहाँ पे कमेंट करके कि उन्होंने क्या कमाया, नहीं कमाया, कैसे किया, उन्हें समझ में आ जाएगी। ऐसा नहीं होता ही नहीं। तो सीखिए, इसी के साथ सेवा करते हैं समाप्त। और खूब मेहनत की इस बाजार में, बाजार मेवा देने को तैयार है, सीखना पड़ेगा, खूब लर्निंग करना, किसी की नहीं सुनना है, किसी की नहीं। पैसा भी देखो ही ना तभी नहीं सुनना है। याद रखिए, आप अपनी पैसे की हिफाजत सबसे बेहतर कर सकते हो, कोई भी नहीं करेगा आपकी मदद करने दुनिया में कोई नहीं आएगा, आप खुद करोगे। आपको इंटेलिजेंट बनना होगा। आपके पास बीस हजार रुपया है, पचास हजार रुपया है, कोई मैटर नहीं करता है, आपकी नॉलेज कितनी है बाजार में ये मैटर करता है। अगर वो आपकी सही है तो सब चीजें आपकी हो जानी, अगर वो सही नहीं है तो आपके पास करोड़ों रुपया भी है ना तो डूब जाएगा इस बाजार। ये बाजार समंदर है, ये इसमें कोई मायने नहीं रखता है कि आप कितने बड़े जहाज लेके उतरे हो, मायने ये रखता है कि उस जहाज में छेद है या नहीं है। छोटी सी नौका भी है, उसमें छेद नहीं है तो पार कर जाएगी, किनारे लग जाएगी, जहाज बड़ी है छेद है डूब जाएगा। तो नॉलेज है नहीं डूबेगा, नॉलेज नहीं है डूबेगा।
सीखो, मैं तो प्रयास में हूं कि आप लोगों को कुछ ना कुछ बताता रहूं, कुछ अपनी एक्सपीरियंस देता रहूं, और मैं हमेशा प्रयास करता हूं कि मैं अपनी एक्सपीरियंस ही दूं आपको, आपको गूगली ना मारूं, गूगल ज्ञान ना पिलाऊं, क्योंकि मुझे लगता है कि उससे कुछ फायदा तो होना नहीं। एक टाइम मेरा था, मैंने खो दिया, वो वापस नहीं आ सकता है। शायद मुट्ठी भर कुछ लोग हों चंद, उनका टाइम बच जाए, वो ना खोए, उनको पेन नहीं हो, तो मुझे लगेगा मेरा गुरुदक्षिणा मुझे मिल गया, मेरा काम हो गया। तो चलिए मिलते हैं, और मैं सिखाने के लिए तो हमेशा तैयार रहता ही हूँ, और आप लोग करिए। थैंक यू, धन्यवाद आप सबको। और इसी के साथ सेवा समाप्त करते हैं। प्रयास करेंगे पाँच दस मिनट कभी कभी आने का, दिन में आ जाए, रात में आ कभी भी कभी बैठ के, तो आप लोगों को थोड़ा सा मोटिवेशन भी मिलता रहेगा। बहुत से मैसेज आते हैं, सर मोटिवेशन मिल जाता है। मैंने कहा ये भी बहुत जरूरी है इस बाजार में, क्योंकि कोई मोटिवेट ही नहीं करता है ना। आपके घर वाले, बगल वाले पड़ोसी लगेगा कि भाई ये काम का है ही नहीं, वो डिमोटिवेट करते रहेंगे दिन भर, छोड़ दो छोड़ दो, ये कर दो। अरे कैसे छोड़ दूं, इत, इतना दूर आ गया हूं, सक्सेस के पैमाने पे खड़ा हूं, दरवाजे पे खड़ा हूं, आप कहते हो छोड़ दो। छोड़ दूंगा तो फिर कोई नया चीज शुरू करूंगा तो फिर मुझे जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। अरे एक ही तो जिंदगी मिला है, और एक जवानी उम्र यही तो काम करने का, इसके बाद छोड़ के फिर से पांच साल तो दूसरे चीज में तो बर्बाद ही हो जाएगा इंसान, क्या करेगा। और कहावत है, जिस गली में बटुआ खोया है उसी गली में तो मिलेगा, आप छोड़ के कहते हो दूसरे गली में जाकर ढूंढो, कहां से मिलेगा। तो ये भी चीजें हैं, ठीक है, रहिए, कर लेंगे आप, ठीक है ना, घबराना नहीं है। और सीखिए, लर्निंग पे फोकस कीजिए, अर्निंग बाद में होगी। सीखने में वक्त लगता है, टाइम लगता है। अगर आप टाइम देने को तैयार नहीं है तो फिर आपको कोई टाइम नहीं देगा जीवन में। ये करवा सकते इस बाजार का। सपने भरे हैं आपके, अपने सपनों के मालिक खुद बनिए, सपनों के सौदागर से सपने पूरे नहीं होंगे, है ना। तो चलिए मिलते हैं फिर आप लोगों से, धन्यवाद। और हमारे कहने पे तो कोई ट्रेड वेड लेना ही नहीं है, 99% तुक्का, 99% लॉस होगा, मैं बता देता हूँ। तो मेरे, मेरे को तो फॉलो नहीं करना ट्रेड के लिए। चलिए ओके जी।